हेलो गाइस, आज मैं बताने वाला हूँ कि बिना OTP के आप कैसे अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके भी आधार कार्ड में mobile number लिंक नहीं है, कैसे आप आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा लास्ट तक। उसके बाद बहुत ही आप आसान तरीके से अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने मोबाइल के ब्राउज़र गूगल को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको सर्च बार में आना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है, आपको U I D A I search करना है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस पे फर्स्ट वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन आएगा। वहाँ से आप जो भी लैंग्वेज में आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, जैसे कि इंग्लिश या हिंदी। मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको एक न्यू पेज देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आना है स्क्रॉल डाउन करते हुए, और जैसे ही आप देख सकते हो यहाँ पे गेट आधार कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। यहाँ पे भी आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे ही गाइज आप स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आओगे तो यहाँ पे शो होगा download aadhar card, download Aadhaar. इस पर आपको क्लिक नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको अपने मोबाइल, आपके आधार कार्ड में mobile number लिंक होगा तभी जाके डाउनलोड हो पाएगा। इस पर OTP आता है, इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। तो चलिए मैं बताता हूँ आपके आधार कार्ड में अगर mobile number लिंक नहीं है तो कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऑर्डर आधार PVC कार्ड, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो welcome to my Aadhaar. इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है, फिर से आपको शो हो जाएगा ऑर्डर आधार PVC कार्ड। फिर से आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही इसी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से एक न्यू पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, आधार नंबर और enrollment id. आप यहाँ से दोनों में से किसी पे क्लिक करके, जैसे कि आपके पास आधार नंबर है तो आधार नंबर पे क्लिक कीजिए, नहीं तो आपके पास enrollment नंबर है तो enrollment नंबर पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको आधार नंबर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इंटर आधार नंबर, इस पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद कैप्चा कोड फिल करना है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो कि एक ऑप्शन आएगा, अगर गाइज आपके आधार कार्ड में mobile number लिंक नहीं है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना, my mobile number is not register, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे इंटर mobile नंबर का ऑप्शन रहेगा। इस पर आपके पास जो भी फ़िलहाल में नंबर है उसको इंटर कर दीजिएगा और यहाँ पे आपको सेंड OTP वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं सारा कुछ फिलअप करके आगे की प्रोसेस आपको बता देते हैं। यहाँ पे सिंपल सा आपको O T send OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, आपने जो mobile number अभी करंट में जो फिलअप किया है उस पर एक OTP आएगा। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो सेंड OTP सक्सेसफुली आपके mobile number पर, जैसे कि मेरे mobile number पे OTP आ चुका है। अब आपको OTP डालकर और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, फिर से गाइस देख सकते हो यहाँ पे एक ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पे आपको सिर्फ ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक नया इंटरफेस शो हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हो पचास रुपये आपको पेमेंट करना होगा। यहाँ पे गाइस आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो मेक पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो पेमेंट का ऑप्शन। जैसे ही आप, अगर आप यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हो तो यूपीआई सेलेक्ट कर लेना, या आप वॉलेट से करना चाहते हो वॉलेट सेलेक्ट कर देना, या फिर क्रेडिट कार्ड या पेटीएम वॉलेट से करना है कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही पेमेंट कर दोगे तो उसके बाद गाइस आपका आधार कार्ड डाउनलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। आपको कहीं भी OTP देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। I hope, मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। फिलहाल में गाइस मैं यहाँ पे आधार कार्ड नहीं डाउनलोड करना चाह रहा था, सिर्फ आप लोग को बताने के लिए ए टू जेड प्रोसेस किया, जैसे कि आप ऐसे डाउनलोड कर सके। अगर गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सबसे पहले अपडेट आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।